नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं जो भारतीय राज्य व्यवस्था है उससे संबंधित हम हमारा जो टॉपिक है उसमें हम देखने वाले हैं आज संकल्प। संकल्प का मतलब होता है रेजोल्यूशन। तो देखिए संकल्प होता क्या है तो हम उसके बारे में देख लेते हैं। देखिए साधारण जो लोक महत्व के मामले होते हैं यानी कि पब्लिक से रिलेटेड जो भी मामले होते हैं, पब्लिक की जो हेल्प करने के से रिलेटेड, तो उनकी ओर सरकार का जो ध्यान है वो आकृष्ट यानी कि उनकी ओर ध्यान आकर्षित करवाने के लिए ये जो है सदस्यों के द्वारा संकल्प लाया जा सकता है। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए संसद जो है किसी भी समय प्रस्तावित संकल्प या जो संकल्प के संशोधन को सभा की अनुमति के बिना वापस नहीं किया जा सकता। संकल्प तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किए जा सकते हैं। संकल्प देखिए यहाँ हम देख सकते हैं रेजोल्यूशन जो है तीन श्रेणी में, कौन कौन से, एक तो है गैर सरकारी सदस्यों के द्वारा, उसके बाद है सरकारी और सांविधिक संकल्प। तो गैर सरकारी का मतलब क्या है, जैसे गैर सरकारी सदस्य के द्वारा लाया जाता है मतलब जो मंत्री नहीं है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अभी नहीं है, उनके अलावा मतलब जो नहीं है उन उनके द्वारा जो संकल्प लाया जाएगा उसे बोला जाता है गैर सरकारी सदस्यों का संकल्प। इसके अलावा देखिए इसका जो है इसमें अगर चर्चा की बात करें तो वैकल्पिक शुक्रवार एवं दोपहर बाद के बाद में जो बैठक होती है उसमें इसकी चर्चा की जा सकती है। इसके अलावा सरकारी संकल्प की बात करें तो ये जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि मंत्रियों के द्वारा लाया जाता है और इसके लिए जो है सोमवार से गुरुवार तक ये लाया जा सकता है। सांविधिक संकल्प, अब देखिए सांविधिक संकल्प होता क्या है तो ये दोनों के द्वारा लाया जा सकता है, यानी कि गैर मंत्री के द्वारा भी लाया जा सकता है और मंत्री के द्वारा भी। अब इसको इस प्रकार बोला क्यों गया है, क्योंकि ये संविधान के उपबंध या अधिनियम के तहत इसे लाया जाता है, इसलिए इसे सांविधिक संकल्प बोला गया है। तो ये तीन प्रकार के हमने देख लिए रेजोल्यूशन। और अब आगे देखते हैं युवा संसद क्या होती है, जिसे हम बोलते हैं Youth Parliament. अब युवा पार्लिया युवा संसद का मतलब क्या हो गया, जैसे कॉलेज हो गया, यूनिवर्सिटीज हो गया। यहाँ अगर बात करें हम तो यहाँ अगर पॉलिटी जो पॉलिटी है एक प्रकार से अगर वैसी व्यवस्था बना कर रखे तो आगे हमारे देश के लिए अच्छे युवा नेता, मतलब अच्छे जो नेता है जो कि देश को अच्छे से चला सके, इस प्रकार से देखने को हमको मिलेंगे। नहीं तो आज की डेट में तो आप देख सकते हैं जिसके पास क्वालिफिकेशन उतनी नहीं होती उससे ज़्यादा उसका जो होता है मतलब जैसे मान लीजिए एजुकेशन मिनिस्टर है, ठीक है, मतलब जो शिक्षा मंत्री होते हैं, अगर बात करें तो उसकी जो क्वालिफिकेशन बहुत अधिक होना चाहिए, परंतु जिसकी क्वालिफिकेशन नहीं है वो ही यहाँ पर शिक्षा मंत्री बन जाता है। तो उसी प्रकार अगर देखें तो भविष्य में जो भी मतलब जो भी युवा निकल कर आ रहा है वो अच्छे पॉलिटिशियन हो, उसी की यहाँ शिक्षा देने के लिए इसको जो है शुरू किया गया है युवा संसद, Youth Parliament जिसे हम बोलते हैं। तो यहाँ देखिए चौथे अखिल भारतीय सचेतक सम्मेलन की अनुशंसा पर इसको प्रारंभ किया है। युवा पीढ़ी को संसद की कार्रवाई से अवगत कराना इसका मुख्य उद्देश्य होता है, मस्तिष्क को अनुशासन एवं संबंधित तत्वों से परिचित कराता है। इसके अलावा छात्र समुदाय में लोकतंत्र के आधारभूत मूल्यों को समझाता है ताकि उन्हें लोकतांत्रिक संस्थानों के जो कार्य है उनकी सही जानकारी मिल सके।
इसकी जो इस जो योजना है, इस योजना के को जो समझाने के लिए यहाँ पर संसदीय कार्य मंत्रालय राज्य को जरूरी प्रशिक्षण तथा योजना को लागू करने के लिए यहाँ पर प्रोत्साहित करता है। आगे देखते हैं, आज का हमारा इंपॉर्टेंट डे है, आज है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर। अब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आपको याद होगा, इसको हम मनाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में। तो ये क्यों मनाया जाता है, ये हमारे देखिए ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन इस दिन इनका जन्मदिन था, मतलब इस दिन इनका जन्म हुआ था गुजरात में। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अब एकता दिवस मनाया जाता है, यानी कि National Unity Day. क्यों मनाया जाता है, आपको पता होगा हमारे देश में जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो छोटे-छोटे 500 रियासतों में बटा हुआ था, तो उन सभी को एकत्रित करने यानी कि उनको इंटीग्रेट करने का काम इनके द्वारा किया गया था। इनके सफल प्रयासों से ही आज की डेट में हम देख सकते हैं हमारा भारत एक हमको दिखता है, तो इन्हीं के प्रयास से हुआ था। और इसी को देखते हुए यहाँ पे इस दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत 2014 में की गई थी। आ, सरदार आ, पटेल को जो है मतलब सरदार पटेल के प्रयासों को याद रखते हुए, मतलब उनको सम्मान देने के लिए यहाँ पे इसको शुरू किया गया था। तो 31 अक्टूबर को ये मनाया जाता है। और यहाँ देखिए पहले उप प्रधानमंत्री और पहले गृह मंत्री ये जो सरदार वल्लभ भाई पटेल ये थे, और इन्हीं की जयंती के रूप में जो है राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। इनके बारे में देख लेते हैं, इनका पूरा नाम देखिए, देख लीजिए, वल्लभ भाई पटेल। और 31 अक्टूबर 1875 में इनका जन्म हुआ था, गुजरात के करमसंद में हुआ था। इसके अलावा इनको लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है, बिस्मार्क यानी कि भारत का बिस्मार्क इन्हें बोला जाता है। और इसके अलावा देखें तो जो बारदोली सत्याग्रह की सफलता के बाद यहाँ की जो महिला है, इन्होंने इनको सरदार की उपाधि से भी सम्मानित किया था। कुछ लोग इन्हें राष्ट्र निर्माता के रूप में याद करते हैं, क्योंकि देखिए 500 से अधिक जो रियासतें हैं उनको एकीकरण या एकीकृत करने का काम इनके द्वारा किया गया था। आगे बात करते हैं भारत और सऊदी अरब की बात की जा रही है। जैसे कि आपको भी पता होगा हमारे जो प्रधानमंत्री है भारत के नरेंद्र मोदी जी, वो सऊदी अरब के दौरे पर गए थे और यहाँ पे इन्होंने 29 अक्टूबर 2019 को उच्च स्तरीय रणनीतिक साझेदारी परिषद की भी स्थापना के लिए यहाँ पर समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसके अलावा अनेक समझौते पर इन्होंने हस्ताक्षर किए, जैसे कि रक्षा, तेल एवं गैस, नागर विमानन सहित तो विभिन्न समझौते। तो समझौते की लिस्ट हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर समझौते की लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। देखिए अक्षय ऊर्जा से संबंधित यहाँ पर चिकित्सा उत्पादों, मादक पदार्थों की तस्करी और दवा की मांग से संबंधित सऊदी अरामको और भारतीय रणनीतिक पेट्रोलियम रिजर्व लिमिटेड के बीच यहाँ पर समझौता, विदेशी सेवा संस्थानों के बीच में अटल इनोवेशन मिशन, इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंज यहाँ पर इसके बीच में एमयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हज संबंधित सहयोग के लिए रुपए जो डेबिट कार्ड है उससे संबंधित सुरक्षा सहयोग और द्विपक्षीय हवाई सेवा, इन सभी को यहाँ पे देखिए, इन सभी से रिलेटेड यहाँ पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया सऊदी अरब के साथ में। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं हम परमा परमहंस योगानंद की बात की जा रही है। तो ये जो है इनका जन्म हुआ था 5 जनवरी अठारह सौ तिरानवे को, और ये कब तक इनका जो का जो है जीवन 7 मार्च उन्नीस सौ बावन के बीच में जो है इनका रहा यहाँ पे और बीसवीं सदी के एक आध्यात्मिक गुरु, योगी और संत थे। यहाँ देखें तो पश्चिम में, पश्चिम यानी कि पश्चिम देशों में फादर ऑफ योगा के रूप में इन्हें जाना जाता है। इन्होंने अपने अनुयायियों को क्रिया योग उपदेश दिया तथा पूरे विश्व में उसका प्रचार प्रसार भी किया। तो यहाँ पे देखिए जो हमारे जो है एक प्रकार से केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट कार्यों की मंत्री है, वित्त मंत्री जिन्हें हम बोलते हैं निर्मला सीतारमन, इनके द्वारा इनके जो है 125वीं जयंती के अवसर पर परमहंस योगानंद की पच्चीसवीं जयंती, एक सौ पच्चीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में यहाँ पे स्मारक सिक्का जारी किया है। और ये आप याद रख सकते हैं। ये देखिए पश्चिम में फादर ऑफ योगा के नाम से इन्हें जाना जाता है। आगे बात करते हैं उड़ीसा से संबंधित यहाँ पे एक कार्यक्रम लॉन्च किया गया है वहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा। नाम क्या है? Odisha Mo Parivar। तो इसको हम बोले तो उड़ीसा माय फैमिली इसका अर्थ होता है। और ये इसका उद्देश्य जो है एक प्रकार की सामाजिक सेवा पहल है और पर्यावरण संरक्षण, रक्तदान, उड़ीसा के लोगों का संकट में कल्याण करना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो ये शुरू किया गया उड़ीसा सरकार यानी कि नवीन पटनायक के द्वारा, जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर है, और राज्यपाल गणेशी लाल और राजधानी भुवनेश्वर हमको यहाँ पे देखने को मिली। इसके अलावा उड़ीसा संबंधित एक और खबर है, उड़ीसा सरकार मतलब जो उड़ीसा गवर्नमेंट है उनके द्वारा यूनिसेफ जिसे हम बोलते हैं, देखिए जो अगर बात करें यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र बाल कोष जो होता है यूनिसेफ का पूरा नाम, इसके साथ में यहाँ पर समझौता किया है। तो यहाँ पर देखिए जो ड्रिंक फ्रॉम टैप मिशन, इसके लिए यहाँ पर समझौता हुआ है। और यहाँ पे देखिए इसका उद्देश्य जो है प्रत्येक घर में 24 घंटे पाइप गुणवत्ता वाले पेयजल की आपूर्ति करना इसका मुख्य उद्देश्य है। और यूनिसेफ उड़ीसा सरकार को तकनीकी सहायता भी प्रदान करेगा। इसके अलावा उड़ीसा की बात कर लें तो देखिए उड़ीसा आपको देखने को मिलेगा एक तटीय राज्य है। तटीय राज्य हमारे टोटल जो है 9 है भारत के अंतर्गत, उसमें से एक उड़ीसा भी है। तो यहाँ किनारे पे आपको देख रहे हैं आप बे ऑफ बंगाल, देखिए बंगाल की खाड़ी आपको देखने को मिल रही है। इसके अलावा जो है छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश, ये चार स्टेट यानी कि चार राज्य से अपनी बॉर्डर को ये शेयर कर रहा है। राजधानी आपको देखने को मिलेगी भुवनेश्वर और यहाँ पे आपको किनारे में देखने को मिलेगी चिल्का झील, और चिल्का झील जो है एक प्रकार की लेगून झील है, ये आपको देखने को मिलेगा जो कि समुद्र से निर्मित है। आगे बात करते हैं यूनिसेफ के बारे में, तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड जो है इसका ओरिजिनल नाम है, मतलब शॉर्ट में बोले तो यूनिसेफ है। और जो चिल्ड्रन फंड है, मतलब यहाँ देखिए United Nation International Children Emergency Fund इसे हम बोलते हैं पूरा नाम। और इसकी जो स्थापना की गई थी 11 दिसंबर 1946 को की गई। क्यों की गई थी? जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, वर्ल्ड वार सेकेंड, उसमें जो भी यहाँ पे आ, मतलब जो बच्चे और माताएं जो भी यहाँ पे उनका नुकसान हुआ था, तो उनको खाद मतलब एक प्रकार से खाना और हेल्थ से संबंधित सेवाएं प्रदान करने के लिए इसको गठित किया गया था। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के अंतर्गत। हेड अभी है हेनरिटा एच फोरे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए जो फाउंडर है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन भी उसी को हम बोलते हैं। इसके अलावा United Nation Economic and Social Council इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है और ये आप देख सकते हैं इसका लोगो। आगे बात करते हैं प्रिवेंटिव हेल्थ टूल जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया है Facebook, जो कि एक सोशल मीडिया है, ऐप है, और ये जो है यूनाइट, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका का एक प्रकार से ऑनलाइन सोशल प्लेटफॉर्म है। यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर हमको देखने को मिलेगा और इसके जो सीईओ है अभी मार्क जुकरबर्ग है। आप इसकी जो है इसको शुरू कब किया गया था? 2004 में, 2004 में शुरू किया गया था। और जो व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप भी एक प्रकार का सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया ऐप है। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में व्हाट्सअप को किसने फाउंड किया था। हालांकि अभी Facebook के साथ मर्ज हो गया है, तो जो है व्हाट्सअप किसने फाउंड किया गया था उसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और जो प्रिवेंटिव हेल्थ टूल है वो अभी ओनली लॉन्च किया गया है अमेरिका के लिए, मतलब अलग जो कंट्री है उनके लिए यहाँ लॉन्च नहीं किया गया। करेगा क्या ये, ये भी देख लेते हैं। तो लोगों को स्वास्थ्य संसाधनों से जोड़ेगा ये और चेकअप से संबंधित यहाँ पर रिमाइंडर भेजेगा। बात करते हैं इराक की। तो इराक हम देख सकते हैं, इराक एशिया का एक देश है, ठीक है, एशिया का एक देश है। और यहाँ पे जो हम देखें तो यहाँ राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं नए पर्सन कौन? वीरेंद्र सिंह यादव। और ये किसको रिप्लेस करेंगे? प्रदीप सिंह राजपुरोहित को रिप्लेस करेंगे। ये उन्नीस सौ सत्तानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा यानी कि आईएफएस अधिकारी है, जो कि अभी इराक गणराज्य में अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं। इसके अलावा इराक के राष्ट्रपति जो है बरहम सलीह है, प्रधानमंत्री आदिल अब्दुल महदी, और राजधानी आपको बगदाद देखने को मिलेगी, मुद्रा इराकी दिनार। अब यहाँ इराक का मैप आप देख सकते हैं कौन कौन सी कंट्री से अपनी बॉर्डर को शेयर कर रहे हैं, तो यहाँ देख सकते हैं टर्की, सीरिया है, इसके अलावा जॉर्डन भी आप देख सकते हैं, सऊदी अरेबिया है, और कुवैत है छोटी सी कंट्री, और इसके अलावा ईरान आपको देखने मिलेगा। ये पर्शियन गल्फ है। और एक बार मैप में निहार लेते हैं, देखिए हम देख सकते हैं यहाँ देखिए इराक आपको कहाँ नजर आ रहा है। देखिए हमारा भारत, और भारत से हम चलें इधर तो ये आपको इराक नजर आ रहा है, ठीक है, ये देख सकते हैं इराक आप यहाँ पे। वापस चलते हैं हम यहाँ पे, तो आगे देखते हैं यहाँ पे देखिए मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स 2019 की बात की जा रही है, तो इसको जीत लिया है यहाँ पर देखिए लुईस हैमिल्टन के द्वारा। तो जो लुईस हैमिल्टन है वो मर्सिडीज के चालक है और ये जो है उनकी पांचवी, पांचवी बार विश्व चैंपियनशिप इन्होंने जीता है, मतलब मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स 2019। और इस सत्र में उनकी 10वीं जीत है। मतलब अगर बात करें विश्व चैंपियनशिप तो यहाँ पे पांचवी बार है और टोटल मिलाकर 10वीं उनकी जीत है। और सेकंड नंबर पर कौन रहे? फेरारी के सेबेस्टियन बेटल, जो कि एक जर्मन रेसिंग ड्राइवर है, सेकंड नंबर पर रहे। और थर्ड नंबर पर रहे मर्सिडीज के वॉल्टेरी बोटास, एक फिनिश रेसिंग ड्राइवर है, जो कि तीसरे नंबर पर रहे।
नेक्स्ट बात करते हैं चक्रवात की। चक्रवात का नाम है क्वार, और जो क्वार चक्रवात है वो हमारे भारत के आसपास यानी कि अरब सागर में हमको देखने को मिला और ओमान तरफ अभी वो है उसके बढ़ने के चांस नजर आ रहा है। तो अरब सागर में 150 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यहाँ चार के जो है चक्रवात के रूप में यह दिखा हमको, और इसका नामकरण म्यांमार के द्वारा किया गया है। भारत जो मौसम विज्ञान विभाग है जिसे हम India Meteorological Department बोलते हैं, आईएमडी, इसने इसके अनुसार पिछले 12 वर्षों में क्वार अरब सागर में आया सबसे तीव्रगामी चक्रवात इसके द्वारा बोला गया है। उत्तर पश्चिम ओमान तट की ओर बढ़ रही है लगातार। हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ हम देखें तो यहाँ पे हमको चक्रवात देखने को मिला यहाँ पे, और ये देखिए ओमान आपको नजर आ रहा है, ओमान तरफ ये बढ़ता हुआ हमको यहाँ पे दिख रहा है। इसके अलावा दूसरा सबसे तीव्र उष्णकटिबंधीय चक्रवात बन गया है, ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। और अगर बात करें पहले दूसरा है ये, तो पहला कौन कब आया था? 2007 में आया था। ये पांच श्रेणी की तीव्रता वाला चक्रवात गोनू सबसे तीव्र यानी कि 265 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से था, जो कि उष्णकटि उष्णकटिबंधीय चक्रवात था। नेक्स्ट बात करते हैं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, जिसे हम आईएमडी बोलते हैं, तो इसे हम बोलेंगे India Meteorological Department. ये भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय जो अर्थ साइंस मिनिस्ट्री है उसके अंतर्गत यहाँ मौसम विज्ञान प्रेक्षण, मौसम पूर्वानुमान, भूकंप विज्ञान का कार्यभार संभालने वाली सर्वप्रमुख एजेंसी है। और आईएमडी विश्व मौसम संगठन के छह क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्रों में से एक है। इसकी जो स्थापना की गई थी 1875 में की गई थी भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना, और ये इसका मुख्यालय हमको देखने मिलेगा नई दिल्ली के अंतर्गत। और इसके कुल छह क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र भी है जो कि चेन्नई में है, गुवाहाटी में है, कोलकाता में, मुंबई में, नागपुर में और नई दिल्ली और हैदराबाद में है। आगे बात करते हैं एक सैन्य अभ्यास की बात की जा रही है, तो सैन्य अभ्यास है शक्ति 2019। कौन कौन सी कंट्री के मध्य आयोजित किया जाता है? ये आयोजित किया जाता है भारत और फ्रांस के बीच में। तो ये शुरू किया गया था 2011 में और अभी वर्तमान में 2019 का जो है वो है 31 अक्टूबर यानी कि आज की डेट से 13 नवंबर 2019 तक ये आयोजित किया जाएगा। अब बारी बारी से दोनों देशों के मध्य आयोजित किया जाता है। दो वार्षिक अभ्यास इसे हम बोलते हैं। तो पिछली बार जनवरी 2018 में आयोजित किया गया था। कहाँ पे? ये देखिए शक्ति 2018 आयोजित किया गया था 20 जनवरी से 4 फरवरी 2018 तक। कहाँ पे? पूर्वी फ्रांस में। तो सिंपल सी बात है, इस बार का हमको देखने को मिलेगा भारत के अंतर्गत। तो भारत के अंतर्गत कहाँ देखने को मिलेगा? यह अभ्यास देखने को मिलेगा Mahajan field firing range Rajasthan में। मतलब पिछले बार आयोजित किया गया था फ्रांस में, इस बार राजस्थान में, अगले बार फ्रांस में फिर से आयोजित किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं शक्ति जो है फ्रांस और भारत के मध्य आयोजित किया जाता है। 2011 में इसको शुरू किया गया था, इस बार राजस्थान में, पिछले बार फ्रांस में आयोजित हुआ था। इसके अलावा सैन्य अभ्यास में भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व सप्त शक्ति कमान की जो सिख रेजिमेंट की एक टुकड़ी है वो करेगी। ये उद्देश्य क्या है इसका? दो सेनाओं के मध्य समझ, सहयोग और पारस्परिकता पारस्परिकता को बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब फ्रांस के साथ में और जो अभ्यास है वो किए जाते हैं, तो कौन कौन से है देखिए, वरुण है, वरुण जो है नौसेना अभ्यास है।
और इसके अलावा गरुड़, गरुड़ की बात करें तो वायुसेना अभ्यास है और शक्ति आप देख चुके हैं ये थल सेना अभ्यास है। नेक्स्ट बात करते हैं मैप प्रैक्टिस। तो मैप प्रैक्टिस के अंतर्गत आज हम देखने वाले हैं पराग्वे। तो पराग्वे है कहाँ, हम चल लेते हैं पहले। ये है हमारा मैप और हम चलें कहाँ पे, ये दक्षिण अफ्रीका की तरफ। तो दक्षिण अफ्रीका की तरफ चलें तो पराग्वे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। ये देखिए ये पराग्वे आपको देखने को मिल रहा है। तो इधर आप देख सकते हैं ब्राजील है और ब्राजील इधर देख सकते हैं, देखिए उरुग्वे है, परंतु ये जो है इसकी बॉर्डर को टच नहीं करता। अर्जेंटीना है, इसके अलावा बोलीविया है। तो आप देख सकते हैं एक प्रकार से लैंडलॉक कंट्री है। लैंडलॉक कंट्री का मतलब होता क्या है, जो चारों तरफ से भूभाग से घिरी हुई है। तो ये एक प्रकार से ब्राजील तरफ देख सकते हैं आप, देखिए अर्जेंटीना और बोलीविया, ओनली तीन कंट्रीज अपनी बॉर्डर को शेयर कर रहा है। और इसके अलावा एसुनसियन जो है इसकी कैपिटल है, आप देख सकते हैं, देखिए ये कैपिटल आपको देखने मिलेगी। और पराग्वेन जो गुरानी है वो इसकी मुद्रा है, तो करेंसी बोल सकते हैं जिसे हम, तो आप देख सकते हैं। चलिए यहाँ देख लेते हैं, देखिए भारत है और भारत से चले तो यहाँ पे आपको पराग्वे देखने को मिलेगा, देख सकते हैं आप। यहाँ हमने ओमान की बात किए थे अभी, इसके अलावा हमने इराक की बात किए थे, तो ये आप यहाँ देख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या हमने पढ़े हैं आज। पराग्वे के बारे में आप देख चुके हैं अभी। शक्ति सैन्य अभ्यास जो कि भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित किया जाता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के बारे में बात करें, उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है अरब सागर में देखने को मिला। मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स जो लुईस हैमिल्टन है उनके द्वारा जीत ली गई है। इराक के बारे में हमने जाना, जो हमारे राजदूत नियुक्त किए गए वीरेंद्र सिंह यादव, उनके बारे में। प्रिवेंटिव हेल्थ टूल Facebook के द्वारा लॉन्च किया गया है। यूनिसेफ के बारे में देखा और उड़ीसा सरकार ने यूनिसेफ के साथ समझौता किया। और Odisha Mo Parivar जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री के द्वारा लॉन्च किया गया है। परमहंस योगानंद के जो 125वीं जयंती उसके अवसर पर स्मारक सिक्का जारी किया गया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा। और समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए सऊदी अरब, भारत के जो प्रधानमंत्री विदेश दौरे पर यानी कि सऊदी अरब के दौरे पर गए थे वहां पर। इसके अलावा राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में हमने जाना और युवा संसद क्या होती है और संकल्प यानी रेजोल्यूशन क्या होता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।